Hello guys, welcome back to MLT journey. I hope आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। तो आज हम बात करेंगे हमारी सीएचओ की। इसमें टोटल आठ सौ पैंसठ वैकेंसी निकली हुई है स्टेट ऑफ jharkhand में, ठीक है। तो जो भी हमारे साथ आज नए जुड़े हों वो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम हर चीज़ के बारे में बात करेंगे, पोस्ट कोड क्या है, पोजीशन क्या रहेगी, number of post, essential qualification, किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है, क्या आपको सैलरी मिलेगी इसमें, ठीक है, कैसे अप्लाई करना है, तो सब बात करेंगे विद पीडीएफ के साथ में। तो आपकी जो वैकेंसी निकली है गवर्नमेंट ऑफ jharkhand की तरफ से निकली है, jharkhand rural health mission society, जो कि department of health medical education and family welfare Namkum Ranchi के अंडर में ये आती है, ठीक है। और आपको अगर कुछ भी कॉन्टैक्ट डिटेल करनी है तो फ़ोन नंबर और आपको मेल आईडी उन्होंने प्रोवाइड करवा रखी है। आपको इस नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग कोई बात करनी है तो आप कर सकते हैं। Notice for providing contractual service as community health officer, तो आपका जो इसमें पोजीशन रहेगा टोटल संविदा बेस पे यहाँ पर रहेगा। नेक्स्ट आपका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है जो कि आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, तो जीरो एक दो हज़ार चौबीस का ये पहला एडवर्टाइजमेंट नंबर है दो हज़ार चौबीस J R H M S C H O integrated. ये इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि अगर आप किसी कोई दूसरी वैकेंसी को ज्वाइन करते हैं, भरते हैं फॉर्म और आप उसमें दिखाते हैं कि हम प्रेजेंट टाइम में वर्क कर रहे हैं, अगर आपका इस वैकेंसी में सिलेक्शन होता है तो एडवर्टाइजमेंट नंबर किसी किसी में हमें भरना होता है, ठीक है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं jharkhand rural health mission society invites application from eligible candidates for providing contractual service as community health officer C H O for a period of one year under national health mission jharkhand. तो ओनली ये वन ईयर के लिए नहीं है, ये हमेशा के लिए ही रहती है, ठीक है। यूपी में भी सेम ही रहती है हमेशा के लिए, ठीक है। उसमें भी वन ईयर ही लिखा होता है, डे बाई डे एक्सटेंडेबल होती रहती है एक साल बाद। Details of the backlog vacant position है आपकी, remuneration and number of position आपको बता रखा है। तो पोस्ट कोड आपका इसमें एक रहेगा, कम्युनिटी हेल्थ अफसर आपकी पोजीशन रहेगी, आठ सौ पैंसठ वैकेंसी है, तो डिवाइड है। अनरिजर्व में आपकी टोटल इसमें एक सौ सोलह वैकेंसी है और ई डब्ल्यू एस में आपकी टोटल छियासी वैकेंसी है, एस टी में आपकी दो सौ तिरसठ वैकेंसी है। और नेक्स्ट बात करता हूँ एस सी में आपकी दो सौ तिहत्तर वैकेंसी है, बी सी में आपकी फर्स्ट में उनसठ है और बी सी सेकंड में आपकी कुछ अड़सठ वैकेंसी। तो हर किसी में पोजीशन अच्छी खासी है। तो आपके पास इसमें क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आपके पास BSc nursing, post basic BSc nursing with integrated curriculum of certificate programme in community health C P C H from any recognised nursing college that have integrated curriculum and passed in और आफ्टर अकेडमिक आपका दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बीस के बीच में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। पच्चीस हज़ार आपको पर मंथ सैलरी इसमें मिलेगी। जनरल इंस्ट्रक्शंस के बारे में बात कर सकते हैं तो यहाँ पर लिखा है द इंटायर कॉन्ट्रैक्ट पीरियड जो आपका रहेगा will be for one year रहेगा, renewal subject to satisfy performance and requirement any claim of absorption In the regular position shall not be intimated in future. अगर आप रेगुलर मतलब परमानेंट होने के लिए दावा करते हैं इन फ्यूचर तो आप नहीं कर सकते हैं, यहाँ पर साफ साफ बता रखा है क्लेम नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट लिखा है राइट टू कैंसिल, उनके पास राइट है कि कैंसिल कर सकते हैं। और number of vacant position may vary as per requirement, तो बढ़ भी सकती है घट भी सकती है, ऐसा होता है हर नोटिफिकेशन में। और नेक्स्ट क्या लिखा है यहाँ पर, terminated by any party with month advance notice देखिए आपको टर्मिनेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर selected candidate shall be awarded at S C H O and will be entitled for fixed remuneration of पच्चीस हज़ार पर मंथ एंड मैक्सिमम, देख सकते हैं आपको ये बढ़ जाएगा आपका per month as performance based incentive of according with relevant guidelines के अकॉर्डिंग आपका बढ़ जाएगा। नेक्स्ट रिजर्वेशन किसे किसे मिलेगा, तो department of personnel admission forms Rajya Sabha government of Jharkhand issued by time to time will be applicable है, तो उसे मिलेगा। नेक्स्ट देखते हैं कैसा क्या है इसमें। तो इसमें एज लिमिट की बात करते हैं तो आपकी एज लिमिट काउंट होगी इसमें एक जनवरी 2024 तक आपकी काउंट होगी। तो अनरिजर्व और ई डब्ल्यू एस की थर्टी फाइव ईयर्स है, बी सी वन और बी सी सेकंड में thirty seven years, female unreserved B C one B C second की thirty eight years, S C S T में मेल फीमेल में चालीस ईयर रहेगी यहाँ पर, ठीक है। और एज रिलैक्सेशन फाइव ईयर का मिलेगा इसमें दिव्यांगजन पी एच कैंडिडेट का। नेक्स्ट बात करते हैं तो सिलेक्शन प्रोसेस आप देख सकते हैं, selection will be done on merit basis का सी एच ओ की वैकेंसी जो होती है ज़्यादातर मेरिट बेसिस पे ही रहती है। नेक्स्ट बात करते हैं कि आपका इसमें बेसिस रहेगा merit basis as certain by the scores obtained in the final BSc and post basic BSc theory and practical examination, candidate have to obtain minimum number as below category. तो चालीस percent unreserved category, E W S के लिए चालीस परसेंट, छत्तीस पॉइंट पाँच percent B C second, चौंतीस percent B C one, S C S T के लिए बत्तीस परसेंट, तीस percent for P G T. Next D O B के बारे में बता रखा है यहाँ पे, treat as proof of date of birth, आपके सभी जो क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग होता है, टेंथ की मार्कशीट से आपकी डी ओ बी वो चेक करते हैं, बर्थ सर्टिफिकेट हो गया, फिर आपका डेट ऑफ बर्थ के लिए टेंथ की मार्कशीट हो गई। तो यहाँ उन्होंने बता रखा है date of birth mention as a matriculation, tenth जिसे हम बोलते हैं सर्टिफिकेट, और यहाँ लिखा है बर्थ सर्टिफिकेट, ठीक है, सेम। तो एलिजिबल कैंडिडेट में अप्लाई सोलह मार्च से ये ऑनलाइन अप्लाई होने चालू हो जाएंगे। डॉक्यूमेंट्स बता रखे हैं, आधार कार्ड, कास्ट कैटेगरी, आपका education qualification, matriculation tenth, E W S हो गया, दिव्यांग पी एच सर्टिफिकेट अगर आपके पास दिव्यांगजन है तो ऑल सेल्फ असिस्ट करके आपको, ठीक है, भरना होगा। और details can be seen in website, आपको वेबसाइट प्रोवाइड करवा रखी है तो आप सीन कर सकते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप इस वेबसाइट का। एडवर्टाइजमेंट नंबर बता रखा था, आप सेम देख सकते हैं आप। Notice for providing contracted services community health, आप सेम लिखा है। सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन कैसे अप्लाई करना है तो आपको एक लिंक प्रोवाइड करवा रखी है यहाँ पर।
स्क्रीनशॉट ले लीजिए इतनी चीज़ का, आप आप पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आपका जो सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन यहाँ पर ऑनलाइन मोड, सिर्फ आपको एक उन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक दे रखी है ऑनलाइन मोड, आपको यहाँ पर एक वो दे रखी है सॉरी वेबसाइट, तो वहाँ पर आपको भरना होगा। Start date of application submission आपका पंद्रह फरवरी से, लास्ट डेट आपकी रहेगी सोलह मार्च। तो पंद्रह फरवरी से ही अप्लाई होना अप्लाई होना स्टार्ट हो गए हैं। तो interested candidate at directly to apply आप कर सकते हैं, वेबसाइट आपको दे रखी है। नोटिस अपने TELEGRAM GROUP पे भेज दूंगा। ऐसी ही मोर अबाउट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। हम ऐसी मोर अबाउट इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाते रहते हैं नर्स के रिगार्डिंग। आपको हमारे वीडियो वाले सेक्शन में जाइएगा, आपको ज़रूर कोई ना कोई न्यू अपडेटेड वीडियो मिलेगी। Thank you.